नमस्कार, मैं Sandeep Nokhwal the public international में आप सभी का स्वागत करता हूं। राहुल गांधी जैसे ही ट्रक पर बैठे 50 किलोमीटर का सफ़र तय किया, ट्रक ड्राइवर से जुड़े, तो उस चीज़ की चर्चाएं आप देख रहे हैं देश भर के अंदर हो रही है। देश के अंदर लोग उनको इस कार्य को या उनकी इस यात्रा को कुछ अलग ही नज़रिए से देख रहे हैं और काफ़ी लोग अलग-अलग तरीके से यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी जी पर भी निशाना साध रहे हैं। लेकिन अब मास्टर स्ट्रोक प्रधानमंत्री मोदी जी ने देश की जनता को दिया है। मोदी जी के शुभचिंतकों ने कहा है कि राहुल गांधी आज ट्रक में निकले हैं तो प्रधानमंत्री मोदी जी जो कभी चाय बेचते थे वो जनता के बीच ऑटो से निकलेंगे, रिक्शा से निकलेंगे और जनता के हालचाल धरातल पर उतर कर जानेंगे। इसकी रूपरेखा भी अभी तैयार की जा रही है। जी हाँ, यहाँ पर एक दूसरे से बढ़ चढ़कर राजनीति अब शुरू हो चुकी है। अगर राहुल गांधी ट्रंक से जाएंगे तो प्रधानमंत्री मोदी जी रिक्शा से जाएंगे। राहुल गांधी अगर एरोप्लेन से जाएंगे तो प्रधानमंत्री मोदी जी गाड़ी से जाएंगे। राहुल गांधी जी अगर साइकिल चलाएंगे तो प्रधानमंत्री मोदी जी पैदल चलेंगे। राहुल गांधी अगर रेहड़ू गाड़ी यूज करेंगे तो प्रधानमंत्री मोदी जी साइकिल ऑटो रिक्शा यूज करेंगे। यानी अब एक दूसरे को जवाब देंगे भाजपा नेता और ऐसी ऐसी तैयारियां कर रहे हैं। हालांकि मैं कह दूं कि देश के प्रधानमंत्री को ऐसे ऑटो रिक्शा पर या ऐसे बिठाना किसी भी नेता को मुश्किल में ला सकता है, क्योंकि चुनाव तो होते रहते हैं और इस तरीके से अगर रोड शो किया जाएगा तो ये एक सिक्योरिटी के साथ, सुरक्षा के साथ समझौता होगा। यह भी बड़ी वजह हो सकती है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ऐसे यात्रा नहीं कर रहे हैं। राहुल गांधी जो अभी कुछ नहीं है, जो सांसद हुआ करते थे, जिनकी सांसदी छीन ली गई, यानी वो अब कुछ भी नहीं है, ना तो उनके पास कोई पद है, वो कुछ भी नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी जी आज देश के प्रधानमंत्री मोदी जी है, तो इसलिए उनको उनके साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता है। फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, चाहे राहुल गांधी इलेक्शन लड़े या मौका मिले या ना मिले, लेकिन फिलहाल देखा जाए तो अगर राहुल गांधी जनता के बीच ट्रंक पे चलकर मिल रहे हैं तो प्रधानमंत्री मोदी जी ऐसे नहीं मिल सकते जनता से, क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री हैं, वो ऐसे मुलाकात नहीं कर सकते हैं। इसको लेकर आपका क्या सोचना है कमेंट कर सकते हैं। जुड़े रहिएगा the public international के साथ। जय हिंद।